नमस्कार, मैं पत्रकार Ashish Rathore आपका फिर से एक बार स्वागत करता हूं। लेफ्ट सिस्टम जितने सारे लेफ्ट से बिलोंग करते हैं वो तमाम लोग महिला सशक्तिकरण का विरोध करते हैं, महिला सम्मान का विरोध करते हैं। अगर महिला के लिए कुछ अच्छा हो तो उसका विरोध करते हैं और अपमान करने से पीछे नहीं हटते। उसी में से एक कपिल सिब्बल है जिन्होंने महिला आरक्षण बिल का पूरी तरीके से विरोध किया है। और मैं ये बात क्यों कह रहा हूं कि कपिल सिब्बल और सीजेआई पे आफत आ गई है, बताते हैं आपको। मोदी जी ने ऐसा प्रहार कर दिया है कि sibbal की हेंकड़ी निकल गई है। कुकर्म का तार congress का अरबों रुपए से जुड़ा हुआ है, वो तार भी खोल करके रख देंगे। और sibbal के वो दो हिंदू विरोधी सस्पेंड हुए, वो कौन है, तमाम चीजों को बताएंगे। दोस्तों, महिला सशक्तिकरण को लेकर के आपको पता है कि भाजपा कितनी ज्यादा सोचती है, नरेंद्र मोदी जी महिला आरक्षण को लेकर के कितना ज्यादा सोचते हैं। लेकिन आपको याद है कि जब विधानसभा और लोकसभा से महिला आरक्षण बिल, नारी शक्ति वंदन अधिनियम बिल जब पास हुआ था तो कपिल सिब्बल ने किस तरीके से यह बात कही थी कि कुछ नहीं होने वाला है, 2034 तक ये आएगा बिल, ऐसा कुछ नहीं होगा। ये तमाशा कपिल सिब्बल ने करी थी। मल्लिकार्जुन खड़गे ने तो यह भी तक कह दिया था कि उतने दिन तक 2034 तक क्या नरेंद्र मोदी जी रहेंगे। जब आप मोदी जी को हरा नहीं पा रहे हैं तो उनका जाने का इंतजार कर रहे हैं। आपको पता है कि आप कब तक हैं इस धरती पे, किसी को पता नहीं होता दोस्तों। लेकिन ये बात कह करके पूरी तरीके से साबित कर दिया गया था, sibbal हो congress की तरफ से हो, कि ये लोग महिला आरक्षण बिल का पूरी तरीके से विरोध कर रहे हैं। आज मोदी जी ने एक ऐसा, यूपी के गाजियाबाद पहुंचे हुए थे नरेंद्र मोदी जी, और ये देश में पहला बार ऐसा हुआ है। जो चीजें मैं दिखाने वाला हूं बहुत ध्यान से देखिएगा आपके स्क्रीन पे। दोस्तों, यूपी के गाजियाबाद जिले में नरेंद्र मोदी जी ने बयान दिया, एक नमो भारत ट्रेन है और ये नमो भारत ट्रेन जो लॉन्च हुआ है उसमें ड्राइवर से लेकर के क्रू मेंबर्स तक महिलाएं हैं। और ये जो हुआ है नरेंद्र मोदी जी के कार्यकाल में, इससे ये पता चलता है महिला सशक्तिकरण का एक बहुत अच्छा उदाहरण है। और मैं ये बात क्यों ना कहूं कि इससे जो महिला आरक्षण बिल का पूरी तरीके से विरोध कर रहे थे उनकी पूरी तरीके से खटिया खड़ी हो गई। मैं ये बात क्यों ना कहूं कि जो महिलाओं के विरोध में एक एजेंडा चला रहे हैं इस भारत देश में, उनको एक करारा झटका और एक करारा तमाचा लगा है नरेंद्र मोदी जी के तरफ से। महिला सशक्तिकरण के बारे में सोचने वाली वो मोदी सरकार जिस तरीके से महिलाओं के सम्मान के लिए दिन और रात एक कर रही है, वही इस भारत देश में हमारे कुछ ऐसे भी लोग हैं जो महिला सशक्तिकरण का पूरी तरीके से विरोध करते हैं। ये बहुत ही सोचनीय है दोस्तों, ये भारत देश के लिए बहुत सोचनीय है। और क्यों सोचनीय है? महिला को जितना सम्मान देंगे आप उतना ज्यादा तरक्की करेंगे। आप एक परिवार में भी देखिए, अगर महिला का अपमान होता है, अगर महिला के साथ अभद्रता होती है, वो परिवार भी पूरी तरीके से गर्त में चला जाता है। वो परिवार पूरी तरीके से असफलता की उस जलती हुई ज्वाला में भस्म हो जाता है। तो ये तो हमारा भारत देश है, अगर महिलाओं के सम्मान के लिए नहीं सोचेंगे, महिला के सशक्तिकरण के बारे में नहीं सोचेंगे, तो फिर हमारा भारत देश कैसे तीसरे नंबर की अर्थव्यवस्था पे आएगा? सवाल है, बहुत बड़े सवाल है। लेकिन ताज्जुब इस बात का है, चाहे वो congress हो, चाहे कपिल सिब्बल हो, चाहे सीएआई, ये सब तमाम लोग महिला आरक्षण बिल का पूरी तरीके से विरोध करते थे। आज देखिए मोदी जी ने पूरी तरीके से करारा तमाचा दे दिया। आयकर विभाग ने छापा मारा, कहां कहां छापा मारा, अब इसका कनेक्शन आपको दिखाऊंगा कि कैसे congress से इसका तार जुड़ा हुआ है, कुकर्म के तार कैसे जुड़े हुए हैं congress से, दिखाऊंगा सबूत के साथ। पहले खबर को सुनिए। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने धनाधन छापा मारा कर्नाटक में, तेलंगाना में, दिल्ली में, आंध्र प्रदेश में। कर्नाटक में किसकी सरकार है? कर्नाटक में congress की सरकार है। वहां के मुख्यमंत्री कौन? सिद्धारमैया। अब कर्नाटक में चौरानवे करोड़, मैं सबूत के साथ बात करूंगा दोस्तों, जरा देखिए आपके स्क्रीन पे, चौरानवे करोड़ कैश जब्त किए गए हैं, आठ करोड़ रुपए के हीरे जब्त किए गए हैं, तीस लग्जरी घड़ियां जिसकी कीमत करोड़ों रुपए है। इनकम टैक्स ने जब रेड मारा तो एक अरब से अधिक की संपत्ति जो है वो जब्त कर ली गई है। यह मामला कर्नाटक से लेकर के तेलंगाना, दिल्ली, आंध्र प्रदेश तक का है। इनकम टैक्स का बहुत बड़ा छापा पड़ा और इन तमाम जगहों से एक अरब से अधिक की संपत्ति जब्त हुई, चौरानवे करोड़ कैश जब्त हो गया। मैं धीरे धीरे आऊंगा कि ये पैसे कहां गए, किसके पास गए, किसका पैसा है, लेकिन मामला समझिए, मामला को समझिए कि ये जो पैसे हैं वो ठेकेदार और रियल एस्टेट के तमाम पैसे हैं। दोस्तों बहुत गौर से सुनिए, ये ठेकेदार जो दलाल हैं आज के डेट में सबसे बड़े दलाल हैं ये ठेकेदार लोग।
ये मूर्ख बना करके पैसे को दबाना बहुत अच्छे से जानते हैं। और ये ठेकेदार लोगों ने क्या किया, इनको बताएंगे कैसे इन्होंने पूरी तरीके से अपनी पॉकेट गर्म की। और ये रियल एस्टेट वाला जो बिजनेस आजकल चल रहा है कि तीन का तेरह बता करके ऐंठ लो पैसा, दो लाख का जमीन लो और पचास लाख रुपए बता करके ऐंठ लो पैसा, तो रियल एस्टेट में क्या चल रहा है, उधर जाकर के एक डेढ़ लाख रुपए कट्ठा जमीन लेकर के वो क्या करते हैं, वो लोग अस्सी लाख नब्बे लाख एक सोसाइटी बना करके ये लोग अंधाधुंध पैसे कमा रहे हैं और इसी में पूरा ब्लैक मनी होता है। ये जो चौरानवे करोड़ कैश जो जब्त हुआ, एक अरब से अधिक की संपत्ति जो IT department ने जब्त की है, इस पे भाजपा प्रदेश अध्यक्ष नलिन कुमार कतिल ने बहुत बड़ा आरोप लगा दिया, बहुत बड़ी बात कह दी। नलिन कुमार कतिल कहते हैं, भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष हैं ये, ये कहते हैं कि ये सारा पैसा जो है वो congress से जुड़ा हुआ है। सिद्धारमैया कह रहे हैं कि ये आरोप निराधार है, कर्नाटक के मुख्यमंत्री। लेकिन जब भाजपा प्रदेश अध्यक्ष ने, एक प्रदेश अध्यक्ष ये बात कह रहा है, नलिन कुमार कतिल, नाम भी मैं बता रहा हूं, वो साफ तौर पे कह रहे हैं कि ये पैसा congress से जुड़ा हुआ है, ये पैसा जो है वो अब छत्तीसगढ़ के चुनाव में, मध्य प्रदेश के चुनाव में, कर्नाटक के चुनाव में, हर एक चुनाव में ये पैसे जाते हैं। और ये ठेकेदार रियल एस्टेट वाले आजकल बहुत बड़े दलाल भ्रष्टाचारी हो गए हैं। ये नेता लोगों से कांटेक्ट करके, रियल एस्टेट में नेता लोग भी कांटेक्ट करके पैसे का इधर उधर झोल झाल करते हैं और ब्लैक मनी को व्हाइट मनी करते हैं। एक तो आपने देखा कि यूपी के गाजियाबाद में नरेंद्र मोदी जी ने नमो भारत ट्रेन को लेकर के, जिसमें कि एक क्रू मेंबर से लेकर के ड्राइवर तक महिला काम कर रही है, तो महिला सशक्तिकरण पूरी तरीके से आगे बढ़ा। दूसरी चीज, वहीं पे एक कांड हुआ गाजियाबाद में कि आपने सुना होगा कि एक, एक बच्चे ने, A B E S college के एक बच्चे ने जय श्री राम का स्टेज पे नारा लगा दिया, तो उसको एक दो, दो प्रोफेसर थी, दोनों ने उसको धक्के मार के स्टेज से नीचे उतार दिया और ये कहा कि ये बेहुदगी है, कोई लॉजिक ही नहीं होता कि तुम जय श्री राम का स्लोगन दो, तुमको कौन बोला जय श्री राम बोलने के लिए। एक ऐसी शिक्षक जो ये कहती है कि जय श्री राम नहीं बोलना है। दोस्तों, हम स्कूल में जाते हैं, हम कॉलेज में जाते हैं, हम अगर भगवान के नाम को ना बोल पाए, हम पहले आप देखते होंगे कि जो आश्रम होते थे उसमें भगवान के बारे में बताया जाता था, उनके जैसा बनने के लिए बताया जाता था। आज कॉलेज में क्या हो रहा कि अगर बच्चा जय श्री राम का नाम बोल देता है तो उसको भगा दिया जाता। लेकिन खबर ये नहीं है, खबर ये है जो मैं आपको दिखाने वाला हूं। दोनों प्रोफेसर को सस्पेंड कर दिया गया है, भगा दिया गया है। दोनों हिंदू विरोधी थे। और मैं यही बात कह रहा हूं कि कपिल sibbal भी हिंदू विरोधी वाली बात करते हैं, तो इसीलिए ये इनके दोनों चाटुकार दलाल, तो इन दोनों को पूरी तरीके से साइड कर दिया, सस्पेंड कर दिया गया। खबर देखिए, मैं आपको दिखा रहा हूं। जय श्री राम का विरोध करने वाली दोनों प्रोफेसर के चंगू मंगू की फोटो देख लीजिए। ये दोनों प्रोफेसर जो है, एबीईएस कॉलेज ने इसको निलंबित कर दिया है। डायरेक्टर ने खुद जारी किया बयान और 24 घंटे में जांच समिति ने दे दी रिपोर्ट। ये देखिए, ये महिला है, सिंपैथी कार्ड खेलने की कोशिश कर रही थी, थोड़े देर पहले आई हुई थी और कह रही थी कि मैं तो ब्राह्मण हूं, मैं तो ये हूं वो हूं, तमाशा कर रही थी कि आ, मेरा मैं मैं भी नवरात्रा की हूं, ये हूं। सिंपैथी कार्ड खेलने की कोशिश कर रही थी ये महिला, और किस तरीके से उस स्टूडेंट को, एबीएस कॉलेज के स्टूडेंट को किस तरीके से उसको स्टेज पर से उठाया, कितना मनोबल गिरा होगा। एबीएस एबीएस कॉलेज के जितने छात्र थे उनका कितना मनोबल गिरा होगा। आप एक एक शिक्षिका होकर, प्रोफेसर होकर के आपको जहां तक एक सनातन धर्म को अगर नहीं मानेंगे तो किसको मानेंगे? जय श्री राम नहीं बोलेंगे तो क्या बोलेंगे? अल्लाह अकबर। ऐसे लोग इस देश में क्या मैसेज दे रहे हैं? डायरेक्टर ने दोनों को कहा चल निकल।